Hello friends, welcome to our channel ship of knowledge. आज हम लोग जानेंगे erik erikson के द्वारा दिया गया एट Stages of Development के बारे में। erik erikson ने एक पर्सन के लाइफ में होने वाले एट Stages of Development के बारे में बताया है। पहला स्टेज है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, जो कि पहले साल से दूसरे साल के बीच होता है। माँ बच्चे का कैसे ख्याल रखती है उसके ऊपर निर्भर करता है कि वो बच्चा दूसरों पर ट्रस्ट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। सेकंड स्टेज है autonomy versus shame and doubt, जो कि दो साल से चार साल के बीच होता है। इसमें बच्चा खुद से सीखना शुरू करता है। अगर वो कोई भी टास्क खुद से करने में कैपेबल हो पाता है तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, लेकिन अगर लोग उसे रोकते हैं या फिर टोकते हैं तो वो शेम और डाउट से भर जाता है। तीसरा स्टेज है इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट, जो कि चार साल से पाँच साल के बीच होता है। इसमें बच्चा खुद से नई नई चीज़ें सीखता है और ट्राई करता है। अगर उसको इनकरेज किया जाता है तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है वो और वो अपने इंटरेस्ट को फॉलो करता है। अगर नहीं किया जाता है तो वो गिल्ट से भर जाता है। फोर्थ स्टेज है इंडस्ट्री वर्सेस इन्फीरियरिटी, जो कि पाँच साल से बारह साल के बीच होता है। इसमें बच्चा कंपैरिजन करना शुरू कर देता है। इसमें टीचर का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर टीचर उसे ज़्यादा रिकग्निशन देता है तो वो और मेहनत करता है, अगर नहीं देता है तो वो अपने आप को कमज़ोर समझने लगता है। पांचवा स्टेज है आइडेंटिटी वर्सेस रोल कन्फ्यूज़न। ये तेरह साल से उन्नीस साल के बीच में होता है। इसमें बच्चा अपने करियर, फ्यूचर और रिलेशनशिप के बारे में सोचने लगता है। इसमें वो अपने गोल्स भी सेट करना स्टार्ट कर देता है। इसमें अगर वो अपने बारे में एक्सप्लोर करने को इसको छूट दी जाती है तो अपनी आइडेंटिटी खोज लेता है, अगर नहीं दी जाती है तो वो कन्फ्यूज़न में रह जाता है, जिसे erik erikson ने आइडेंटिटी क्राइसिस कहा है। छठा स्टेज है इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन, जो कि बीस साल से चालीस साल के बीच होता है। इसमें व्यक्ति अपना फ़ायदा छोड़कर दुनिया के बारे में सोचने लगता है। इसमें व्यक्ति लॉन्ग टर्म कमिटमेंट करने में अगर कैपेबल हो पाता है तो वो कॉन्फिडेंट और हैप्पी हो जाता है। अगर नहीं कर पाता है तो वो अपने आप को अकेला और अनहैप्पी महसूस करता है। सेवन्थ स्टेज है जनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन, जो कि चालीस वर्ष से पैंसठ वर्ष के बीच होता है। इसमें व्यक्ति सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना स्टार्ट कर देता है। अगर उसे लगता है कि वो आगे आने वाले जनरेशन को लीड कर सकता है तो वो कॉन्फिडेंट महसूस करने लगता है। अगर नहीं तो वो नेगेटिव हो जाता है और अपने आप को यूज़लेस समझने लगता है।
एट्थ स्टेज है ईगो इंटीग्रिटी वर्सेस डिस्पेयर, जो कि पैंसठ साल से मृत्यु तक चलता है। इसमें व्यक्ति अपने पास्ट को देखता है और सोचता है कि क्या उसने अपने जीवन में कुछ अच्छा किया है नहीं नहीं। अगर उसने अपने जीवन में कुछ अच्छा किया होता है, उसे महसूस होता है, तो वो संतुष्ट और संपूर्ण महसूस करता है। अगर नहीं तो वो चिड़चिड़ा और कड़वाहट से भर जाता है। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.